नमस्कार, धर्ड आई में आपका स्वागत है कल 30 जन्वरी थी और 30 जन्वरी को बापू का पुड़िती थी हम लोग मनाते हैं आज से 72 साल पहले एक सिर्फरे व्यक्ति मैं बोलूँगा ने बापू के सीने में तीन गोली दाक के उनकी हत्या कर दी थी बापू ने जो मरते समय उनका अंतिम शब्द था वो हे राम था उन्होंने अपने अराध राम को याद किया था और हे राम था आज 72 साल बाद कल बापू के 30 जन्वरी को पुड़िती थी में वो हे राम से राम भक्त का सफर कैसे हुआ उस पे थोड़ी हम लोग चर्चा कर लें कल एक राम भक्त जी आए उनका पूरा नाम लेना अब शायद मुनासिब नहीं है क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि वो जो वैनल मतलब वो बच्चे हैं 18 साल से कम उनकी उम्र है तो इसलिए उनको हिंदुस्तान का कानून ये प्रोटेक्शन देता है कि उनका नाम और उनकी चहरा न दिखाया जाए हाला कि उनका चहरा तब तक बहुत हो गया था 19 में पूजा शकुन पांडे और उनके पती थैशोक पांडे पूजा शकुन पांडे जी ने अलिगड़ में बापू के एक पुतला या एक फोटो लगा के उसमों ने रॉलर से गोली मारी फिर उन्होंने कुछ उसमें लाल रंका इस तरह का तरल पदार बढ़ा कि जिससे इसा कहा जाता है कि पुलिस ने उनको गिर्फतार किया था लेकिन अभी तो मैं निश्चित रूप से जानता हूं कहीं न कहीं बाहर होंगी जेल में बिलकुल नहीं होंगी और उन पे कोई सेडिशन का केसे भी नहीं लगा इस देश में अभी पिछले हफते मतलब ही आप उस प्ले को इनैक्ट करने में करनाट का सरकार को लगा कि उस सेडिशन का केस है मतलब वो देश द्रो का केस चौती क्लास में पढ़ने वाले बच्चों के ऊपर देश द्रो का केस लगाए गया है दूसरी तरफ कल की जो घटना हुई बहुत ब्रीफली उस घटना पर क्यों तो यहां से राजगाट तक पैदल मार्ज करेंगे शांतियाध्रा और वो इकठा हुआ उसको पुलिस ने शायद परमीशन नहीं दी थी उस समय एक बचकर 40 मिनट पे एक युवक कहीं से निकलते हैं जिनको हम अपने सुविधा के लिए उनका नाम राम भक्त है कि उन्हों भक्त जी ने देशी कटा निकाला हवा में लहर आया पुलिस सामने खड़ी हुई थी और उसके बाद उन्होंने गोली दाग दी गोली एक छात्र को लगी इसके पहले मैं बता दूं कि राम भक्त जी क्या हैं राम भक्त जी को इनिशिली कहा गया 19 साल के हैं लेकिन बाद मे उनकी क्लास 10 की माक्षित तुरंद निकाल दी गई जिसमें बताया गया कि 8 एप्रिल 2002 में उनका जन्म हुआ था तो अभी वो 17 साल 9 महिने के ही हुए हैं ये दाउजी महमल जो जेवर का एक गाउँ है ग्रेटनोडा में वहां के रहने वाले हैं पुलिस का ये सब मैं पुल छिबूक में कुछ फोटो भी शेयर की गई है । हाप की रिपोर्ट के अनसार ये पराई साब नियतन बिप्छे कहेंगे मासूम जो है मैं यह जो मासूम है रामभक्त मासूम य दियूक्त हिए अंसार जो सुबोच सिंग का कि रिपोर्ट के खैए यह अगर आपकी याद इनका कुछ रोल था, ये टेलिग्राइफ की रिपोर्ट कहती है, वो वही गंगा था, जहांके योगेश राज और शिकर अगरवाल, जिन लोगों ने, जिस भीड में देखे गए थे, जिसने सुबत कुमार सिंग जी कुमारा था, आज वो जिल से बाहर आ गए हैं जवानत प मास कौम में पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा हैं, उसके दूसरे सिमिस्टर में हैं, डोडा जमु कश्मीर के रहने वाले हैं, पिता इनके शिक्षक हैं, और एक इत्वाक की बात ये है, कि इनका जन्द दिन 15 अगस्त को ही हुआ है, मतलब 15 अगस्त इनकी डेट अप बर्थ ता उसने, राम भक्त जी ने, मासूम ने, इनके उपर, वो तो इनकी जान बशनी थी, इसलिए इनके हाथ पे लगी, वो गोली इनके कहीं और भी लग सकती थी, जहां से ये फेटल हो सकती थी, अब समवेदना जरा पुलिस की देख लीजे, फारूक साहब को बेरिकेड खो सेंटर था, वहां रेफर किया, और एक चालिस पे करीब गोली लगी थी, और पांच बजे, इनका आउपरेशन करके, वो गोली जहां पे थी, वो निकाली गई, या गोली जो भी फस गई थी, वो हुआ, ये जो राम भक्त जी है, इनके फेस्बुक अकाउंट पे आप बंद कर दिया, वो अलग बात है, लेकिन वो फेस्बुक बंद कर दिया गया, अब आप जाईए तो आप उनके फेस्बुक को नहीं दे सकते हैं, उसके कुछ स्क्रीन शॉट्स हैं, जो आप से के साथ शेयर किये गए हैं, ये सारा कुछ हुआ क्यों, इसकी अलग अलग तर से वो शाहीन बाग के लोगों को भड़काने की कोशिश की जा रहे ही, किसी तरह से कुछ हो जाए, जिससे वोयलिस हो जाए, इसकी सीक्वेंस में चार पाँच लोगों के नाम बार बार लिये जा रहे हैं, लेकिन ये चार पांच वह नाम है जिनका वीडियो रिकॉर्ड लेकिन more or less इसी तरह की भाषा सारे बीजेपी के जो उमीदवार हैं वो भी बोल रहे हैं कपिल मिश्रा जी जो बीजेपी के उमीदवार हैं आम आदनी पार्टी छोड़ के आ हैं वो एक बार बार एक चीज़ कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि 8 फरवरी को इंडिया पाकिस्ता हैं और बात मानी हुए कि कपल मिश्रा तो यह माने ही हुए हैं कि वह इंडिया है मतलब भाजपाई तो मतलब अगर आप गोली मार दे रहे हैं तो ये कह रहे हैं कि आप गोली मारी है और अच्छा ये तो पहले ही से सर्ट सर्टिफाइड है अपना सर्टिफ्ट खुद दे दिया गया है कि बीजेपी देशबाग और ये खुदी कपल मिश्राजी ने कह दिया है कि जो उधर वोट करेगा बीजेपी को छोड़ के जो वोट करेगा वोट करेगा वो पाकिस्तानी है तो बादे वो कहे हुए हैं अल़ा ठाकुर जी का कहना है कि जो गदर हैं को बोली मार तो उधर एक परवेश वरमा जी हैं वो परवेश हैं, साहब सिंग वर्मा के लड़के हैं, साहब सिंग वर्मा अच्छे आदमीं थे, बीजेपी के बढ़िया नेता थे, अब उनके लड़के किस तरह का कर रहे हैं, वो खुले आम कह रहे हैं कि अगर आप ने, मतलब बीजेपी को छोड़के इनको जिताया किसी और को तो आपके घर में घुसके बना वो एक अजीव तरह की बात कर रहा है कि वो घुसके आपकी लड़कियों को अठा ले जाएंगे आपकी माताओं को अठा ले जाएंगे कौन सी बात कर रहा है हो MP हो elected MP हो और इन सबके जो लीडर बोली है या जो इन सबके प्राता वंदनी प्राता इस्मरणी जो हैं अमिशा साब है वो अपने भाशन में कहा रहा है कि अब आप ये बताईए कि आप शाहीन बाग के साथ रहेंगे कि भरत माता के साथ रहेंगे जो बीजेपी को वोट कर में है अरे वही शाहिन बाग हमारे हिंदुस्तान का हिस्सा है तो ये आप कौन सा एक narrative सेट करने की कोशिश कर रहे हैं और किसलिए कि आपको पता है कि दिल्ली में आपकी बुरी हालत होने वाली है दिल्ली election में आपके पास मुद्दे नहीं है मतलब आप घूम पिर करके आ पाकिस्तान इंस्तान पाकिस्तान इंस्तान शाहिन बाग उसको एक साहब कहते हैं तोहीन बाग वो सुचते हैं कि वो बहुत बड़ी बात कुछ कह रहे हैं शाहिन बाग तोहीन बाग इस तरह की बाते कर रहे हैं तो एक साहब यह परवेश वर्मा जी कह रहे हैं कि यह अंतिम भी बिलकुल कसके इनके साथ है अब इनके बस में नहीं चला तो अब इन्हों ने अपने मीडिया में मैं गोदी मीडिया कहिए या जो वो मीडिया वाले जो इनके साथ हैं या इनके हमदर्ध हैं आप आज आज की एक अच्छी बात आपको बता हैं कल इतना बड़ा कांड हु जीजिए उस पेपर की लीड स्टोरी यह है लगनो एडिशन देख लिए दैनिक जागरण का यह खबर पांचवे पेश पेश पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा पहला दूसरा तो उनका एड़ुटीजमेंट का होता है लेकिन उपेश तो ही जैकेट उसको बोलते हैं लेकिन हम तो जब पेपर ले रहे हैं सबसे पहले वही दिखता है पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवे पेश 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 पे यह उनके इसाब से इसकी एहमियत यह है मीडिया जो है दो-दो मीडिया के संपादक लोग जाके वहां पे प्रवोक कर रहे हैं और कैसी बात की अब आप एक चीज ये बताइए दिल्ली पुलिस सीधे सीधे ग्रह मंत्रा लेके अंडर है मतलब उनके जो सबसे बड़े मंत्री हैं वो अमिश जा रहा है अब अगर अमिश जा साह जिस तरह की भाशा बोल रहा हैं जिस तरह की चीजें कह रहाiziert है उस पे दिल्ली कुलि दिल्ली पुलिस जामिया में घुस के लाइबरेरी तक में मारपीट करती है जो मतलब चीजें तोड़ फोड़ करती है सबने दिखा है इतनी प्रोएक्टिव होती है वही दिल्ली पुलिस पांच जैनवरी को जब कुछ नकाब बांद के ऐसा माना जा रहा है कि वो सत्ता धार इदर के स्पॉंसर्ड लोग थे उनलों के घुस के जेनियू में मारपीट करते हैं तो तठस रहती है वो ऐसे गेट पर खड़ी रहती है कि हमें हम तीन घंटे तक अंतर इसलिए नहीं घुसेंगे क्योंकि हमें रिटन ओर नहीं है अला कि जेनियू वाले कह रहा है हमने रि उमारा इए तो यह कुछी कहीं ना कहीं गंगा तो ऊपर से नीचे आती है हना जो ऊपर गंगोत्री है वहाँ से अगर इस तरह की भाशा आप बार बार कहा रहे हैं कि करण्ट वहां तक पहुंचे और क्या क्या पहुंचे तो नीचे वाले को लग रहा है कि भाई ऐसा है नौकरी बचानी तो ऐसा करो, एक आप, मतलब इसमें मैं इसी को, पहले उसको कहा गया, 19 साल, अब वो कहा जा रहा है, जोविनाइल है, बहुत अच्छी बात, लेकिन इस तरह के केसेज में, मेरे हिसाब से, अगर वो जोविनाइल है, तो इसका मतलब उसके माबाब की भी जम संसकार दी है, कांस्पिरेटर बनाईए, और बिलकुल आप इसमें उनको करिए, क्योंकि माबाब की जम्यदारी है, अगर लड़का इस तरह का कह रहा है, 18 साल जो उपर है, तो माबाब कह सकते हैं, मेरे जम्यदारी नहीं, 18 साल से कम है, जहां पर उसको, इस बात का लाब म मुझे लगी, पहली, जो वहां की वाइस चांसलर नजमा अक्तर है, उनका एक लंबा स्टेटमेंट है, उसमें से केवल मैं इतनी बात कह रहा हूँ, उन्होंने अपने स्टूडेंट्स के पीछे खड़ी हुई है, बिलकुल मजबूती के साथ, और उन्होंने अपने और मैं भी ये मानता हूँ, दूसरा एक आदमी का नाम और आवश्रक लेना है, जो अभी एक केस हुआ, जिसमें आप सम लोगों ने देखा होगा, कि अर्णब गोस्वामी जी एक इंड़ो की फ्लाइट से बंबई से लखनू आ रहे थे, और उनको एक कुणाल कामरा जी है जो stand-up comedian हैं और कलाकार हैं, उन्होंने उनसे plane में कुछ सवाल किये, जो तीखे सवाल थे, और शायद बहुत गुट टेस्ट में को लोग कह सकते हैं, नहीं थे, उनको तुरंट, मतलब ये सब शाम को हुआ है, और सुबह तक उनको इंड़ों ने no-fly list में डाल दिया, मतलब के मंतरी उसमें कूद गए, उन्होंने कहा कि इनको सारे मैं तो करना हूँ, सारी airlines को करना देना चाहिए, अब जब मंतरी जी ने कह दिया, तो Air India को करना ही था, फिर Go Airlines ने भी कर दिया, शायद और Spice Jet ने भी कर दिया, बाकी airlines को करना ही है, और इसको एक प्रक्रिया होती है, मैं उस detail में नहीं जा रहा हूँ, मैंने सोचा था कभी detail में करूँगा, लेकिन मौका नहीं मिला, ये no fly करने के भी level 1, level 2, level 3 charges होते हैं, उसकी एक प्रक्रिया होती है, इस pilot Rohit Matethi, जो थे उस 6C5317 जहास के जो commander थे, उन्होंने एक liquid email, जो आज सारे paper में उपलब्ध है, उन् उन्होंने साफ साफ कहा है कि कुणाल कामराजी ने ऐसा कुछ काम नहीं किया था, कि उनको level 1 का offense माना जा और उनको no fly list में डागा जाए, उन्होंने ये भी लिखा, कि इस से ज़्यादा बदमाशी और इस से ज़्यादा दुर्वैवार बहत बार पहले भी हो चुका है, ले मतलब सबसे नौरतनों में एक हैं, उनके साथ अगर कोई uncomfortable question और जो शायद पूछने की style ठीक न हो, पूछ लेता है, तो उसको no fly list में डाल दिया जाए, लेकिन आपके मंतरी उसके पीछे लग जाते हैं, लेकिन इसी जगा एक मीडिया का आदमी रवीश कुमार का नाम ले रहा है, उसको maxis award मिला है, आपकी सरकार में, चाहे वो प्रधान मंत्री हो, चाहे कोई मंत्री हो, उनको क्या एक बार किसी ने, किसी ने भी बधाई देने का काम किया है, maxis सम्मान, अंतराश्टी सम्मान है, जो हमारे एक भारती पत्रकार को मिला है, इतनी, मतलब इसको क्य बोलेंगे, इतनी संवेदना, या इतनी basic कर्ट सी भी किसी ने दिखाने की कोशिश नहीं किये, अंतर गोस्वामी के case में no fly में डाल दिया गया है, अंत में अपनी बात इसी बात से कहूंगा, कि जब देश का बटवारा हुआ, तो महात्मा गांधी को एक party विशेश, एक व हमारे प्रधान मंतरी जी भी राजगाट पे जाके अपना सिर्न वातने होर के सामने, और दुनिया राक्ष्ट में कहते हैं कि हमें गांधी जी के पत्चिन्नों पे चलना है, कहना ये है कि आज जिनको कहा जा रहा है कि आप पाकिस्तानी, आप देश दुरोही, आप क्या-क हो सकता है आने वाला समय, जो ये सारे लोग जो इस समय अपनी बात कहने की हमत कर रहे हैं, उनको शायद याद रखे, क्योंकि जब कुछ इस तरह की समस्या थी, तो वो कम से कम खड़े होके अपनी बात कहें थे, धन्यवाद। झाल